हेलो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है मोना जयमी किचन में हुआ ऐसा कि हमारे पास में एक छोटा बच्चा है उसके पैरेंट्स आए उन्होंने बताया कि मेरे बैटे का बर्ड है तो हमें कोको मेलन थीम केक चाहिए तो मैंने सोचा चलो कुछ नया बनाते है और म मैंने इसको थ्री लेयर में कट कर लिया है और बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट बना आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं कट कर रहे हूं अंदर के रेसे बाहर बिखर रहे हैं और फिर मैंने उस पर पाने से अच्छे से स्प्रे कर दिया और फिर विप क्रीम लगाई और विप क बहुत ही अच्चा हो जाता है घर मेंने बटर्सकॉच Candla डाले इससे बीते हैसे यह और बीच में क्रण्ची प्रण्ची आते हैं इसलिए और नैक्स्ट वीडियो में में बटर्सकॉच क्रण्च बनाना जरूर बताऊंगी कि मैंने भू घर कायूझे का से बनां और खीा य नंथना की केक बिल्कुल आक्षा ना उसन देख सकते हैं किय आप देख सकते हैं किकपो सपारा हो होती हलकी हलकी हातो से हमें में मैं में ऐती होता है मैं य element के चुक्षायपका फ्रीचिन और रहे अंहीं थाकि केक का बैलेंस बना रहे है और फिर मैंने प्लेटर नाइव से और आप देख सकते हैं, मैंने फंडेंड की यहسं को अर ग्रास की थे सबने Frank sır लगाया है। इन हम आप समक्लेंडर मारकेट्ट केफों, अइसल होजाता है। और मैंने सन बनाया है सूरज आप देख सकते हैं वह भी मॉल्ड मार्केट में मिलता है बहुत ही अच्छे से यह सब फॉंडेंट कटर सब मार्केट में इजिली अवेलेबल है और इसको चिपकाने के लिए पीछे मैंने चोकलेट का यूज लिया है क्योंकि विप क्रीम में अ इसको चिपकाए आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है मैंने तरह तरह के फ्लॉवर बनाए है और मैंने एक भी एनिमल नहीं बनाया क्योंकि कश्टुमर ने मुझे एनिमल लगाने से मना कर दिया था तो मैंने एक भी एनिमल नहीं बनाया और अगर आप एनिमल चा तो आप कमेंट में जरूर बताईए कि यह कैसे बनते हैं तो मैं आपको जरूर इनका वीडियो बना के बताऊंगी और मैंने साइड में कॉको मैलन की शुगर सीट लगाई है आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है केक और जो यह कटिंग भी होती है जो फोंडेंड कटर से बहुत ही फिनिशिंग से होती है इसलिए यह और भी अच्छा लगता है यह अपन हाथ से भी कार सकता है लेकिन जो फिनिशिंग कटर से आती है वो हाथ से नहीं आपाती इसलिए मैंने कटर से काटा है और ये एक फिरोजी का मैंने बेस के ओपर केक सेट लगाई है क्योंकि मैंने इसमें थोड़ा बीच में ये ट्विश्ट डाला है ये लाइटिंग का और उसमें जिसका बर्डे है उसके बच्चे की पिक्स लगाई है आप देख सकते हैं और ये केक कितना प्यारा लग रहा है और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ बेल आइकन जरूर दबाए जिससे मेरे आगे की वीडियो आपको मिल सके थैंक यू